अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, STAR GOATS FARM में आपका स्वागत है। आज फिर एक न्यू वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ और आज हम आपके लिए एक ब्रीडिंग की जो क्लिप है, वीडियो है, वो लेके आए हैं। बाकी देख सकते हैं ये हमारे पास एक पट है जो आज सुबह मॉर्निंग में हीट दिखा रही थी, तो उसकी वीडियो है। हम इसके आज ब्रीड करेंगे हमारे बकरे से। और आप देख सकते हैं हमारी फ्लोरिंग भी लगभग कंप्लीट हो गई है, पूरा वॉश हुआ है, आज हम लोग ने इसे धुलाए हैं तो काफ़ी अच्छी शाइनिंग आ रही है। बहरहाल ये हमारी वीडियो देखते हैं, ये एक सिम्टम्स मैं आपको दिखा रहा हूँ जो बकरी के हीट पे आने का एक निशानी है। जो पेशाब की जगह होती है उनकी वो लाल हो जाती है जब बकरी हीट पे आती है। इसी तरह से बकरी की हीट पे आने पे और भी कई निशानियां हैं, जैसे बकरियां दुम हिलाती हैं, यानी बाहर ज़ोर ज़ोर से दुम हिलाना होता है, बकरियां बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है, ये भी एक निशानी है। और एक सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि बकरे उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। आप देख सकते हैं बकरे उसी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। उसमें से बकरी में से एक स्मेल आती है जिसकी वजह से बकरे उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। वो हम नॉर्मल हमारी नाक से हमें वो नहीं सूंघ, सूंघने में आएगा, वो बकरे ही करीब सूंघ सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारी बकरी फर्स्ट टाइम हीट पे आई है। आज महीने का पहला दिन है और आज के दिन की हमारी ये वीडियो है। आज हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं, दोपहर का टाइम था, काफ़ी अच्छा तो वीडियो मुझे मौका मिल गया। हमारी बकरी हीट पे आई थी मॉर्निंग में, तो मुझे मौका लगा कि बोला ये बकरा हमारा अल्फ़ा मेल है तो हम उससे ब्रीड करा लें। आप बकरी देखेंगे फर्स्ट टाइम जब बकरी हीट पे आती है तो काफ़ी लोग समझ नहीं पाते और उनकी हीट वे, वेस्ट हो जाती है। लेकिन हमारे इधर बकरे भी हैं और पूरा सेट है और हमारे अल्हम्दुलिल्लाह नॉलेज है, तो वही नॉलेज मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ वीडियो के ज़रिए, जो हमारी नॉलेज है कि जो मैंने आपको निशानियाँ बताया बकरियों की हीट पे आने की, तो ये कुछ चंद निशानियाँ हैं। जैसे बकरियाँ हीट पे आने से पहले बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती हैं या उनके बिहेव में चेंज, आपके अगर घर में पालते हो तो आपको खुद समझ में आ जाएगा उनके बिहेव में चेंज, यानी उनकी जो हरकतें होती हैं नॉर्मल डे के बनिस्बत वो अलग करती है। दुम काफ़ी ज़ोर ज़ोर से हिलाती है, जो पेशाब की जगह होती है थोड़ी लाल हो जाती है और हल्का सी वहाँ पानी जैसा आपको लिक्विड जैसा आपको दिखेगा। और बकरे अगर आपके साथ उसके साथ बकरे हैं तो बकरे काफ़ी अट्रैक्ट होते हैं।
ये छोटी बकरी है हमारी और फर्स्ट टाइम ब्रीड पे है, तो हमने हमारे फार्म पे जो मेल है हम ब्रीडिंग के लिए यही मेल यूज़ करते हैं। काफ़ी हेल्दी मेल है, 65 केजी लाइव वेट है और बकरी मेरे हिसाब से 35 केजी होगी। थोड़ा बकरी के बनिस्बत बकरा हैवी है, लेकिन वो ठीक है, वो एडजस्ट हो जाता है। लेकिन बकरा बहुत ज़्यादा हैवी, अगर 85-90 केजी का बकरा है तो वो नॉर्मल वैसे भी ब्रीड के लिए प्रॉब्लम देता है, क्योंकि ज़्यादा हैवी बकरे से आप अगर अपनी बकरी, ये बकरी तो छोटी है आपकी नॉर्मल जो 50 केजी या 45 केजी की नॉर्मल एवरेज बकरी जो होती है वो भी ब्रीड कराने पे उनकी कमर के ऊपर काफ़ी प्रेशर आता है और कमर की हड्डी भी अक्सर टूट जाती है जब हैवी बकरी से ब्रीड कराते हैं। तो आप कोशिश करें आपके जो मेल हो, जो अल्फ़ा मेल हो, उससे बहुत ज़्यादा हैवी ना करें। एवरेज 60 टू 65 केजी बहुत हो गया, उसे वैसे ही करें तो रखें, तो उससे आपको फ़ायदा होगा। तो हम लोग इसी तरह अच्छा बकरा रखते हैं और उसी से हमारी बकरियों को ब्रीड करा देते हैं और बकरियां आगे चल के हम सेल कर देते हैं, जिससे फ़ायदा ये होता है कि जिनके पास बकरियां जाती है तो बकरियों के जो बच्चे होते हैं वो काफ़ी हेल्दी और अच्छे बच्चे होते हैं, क्योंकि हमारा मेल भी आप देख सकते हैं। इसी तरह हम हमारे पास अभी एक नया मेल और आया है जो पूरा गुलाबी कोटा है। इंशाअल्लाह हम कभी मौका लगेगा तो उसकी भी मैं एक अल्लाह ने चाहा तो वीडियो बनाऊँ, क्योंकि ये बकरा हमारा इस साल सेल में हमने इसे निकाला है। तो अगर ये सेल हो जाता है तो हम ब्रीडिंग के लिए दूसरा बकरा फिर इस्तेमाल में लेंगे नेक्स्ट ईयर के लिए। तो ऐसे बकरे बहुत अच्छे होते हैं, हेल्दी भी होते हैं। काफ़ी लोगों में एक गलत फहमी और है कि बकरों को ज़्यादा ब्रीड यानी ब्रीड कराने से बकरे वीक हो जाते हैं, हल्के हो जाते हैं। तो ये लोगों में एक गलत फहमी है। हम अक्सर हमारे फार्म पे जो बकरे होते हैं, ये हमारा ब्री, ब्रीडिंग मेल है, आप देख सकते हैं, लेकिन उसकी सेहत भी आप देख सकते हैं, माशाल्लाह काफ़ी हेल्दी है, यानी वीक आपको कोई जगह से इसकी हड्डी नहीं दिखेगी। तो ये लोगों में काफ़ी गलत फहमी है कि बकरे को ब्रीड कराने से बकरे वीक होते हैं, और काफ़ी लोग इसके ऊपर यही चीज़, जैसे मैंने दांत का भी लास्ट टाइम आपको बताया था कि आठ दांत का बकरा बूढ़ा नहीं होता है, तो इसी तरह बकरे को ब्रीड कराने, लेकिन बहुत ज़्यादा यानी आप कंटिन्यू अगर वो बकरियों के साथ चौबीसों घंटा आप उसे छोड़ दे तो वो खाने पीने में नाटक करते हैं ऐसे बकरे। लेकिन हम हमारे पास जो ब्रीडिंग मेल होता है उसे बाकायदा सेपरेट अलग केज में रखा जाता है। जब बकरी कोई हमारे पास महीने दो महीने में एक आध बार हीट पे आती है, क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा बकरी नहीं है, तो हम लोग वैसे बकरे को यूज़ करते हैं। और अक्सर बकरे को एक से दो बार यूज़ करने के बाद बकरे की सेहत और अच्छी होती है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, हमने ये देखा है हमारे फार्म पे, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से ब्रीडिंग करते आ रहा हूँ। हमारे पास अक्सर बकरियाँ रहती है, जो बिकने वाली बकरियाँ भी आती है तो वो रह जाती हैं और उसे हम लोग ब्रीड करके भी बेचते हैं, प्रेग्नेंट होने के बाद भी बेचते हैं। तो ये एक छोटी सी वीडियो इसी टॉपिक पे मेरी कुछ ना कुछ आपको मेरी वीडियो के ज़रिए नॉलेज मैं देते रहता हूँ कि आप तक का हमारी जो नॉलेज है वो आप तक का पहुँचे और आप उसे और आगे तक का पहुँचाएँ। इससे फ़ायदा ये होता है कि लोगों तक का जो जो ऐसी कई चीज़ें हैं जो बकरों में पालने वालों में गलत फहमियाँ और बहुत सी चीज़ें फैली हुई है, उसे हम दूर करने की पूरी कोशिश करते हैं कि मेरे वीडियो के ज़रिए आप तक का नॉलेज पहुँचे, क्योंकि काफ़ी लोगों में बहुत सी ऐसी चीज़ें फैली हुई है कि जो बकरों के व्यापारियों के लिए और बकरा पालने वालों के लिए दोनों के लिए काफ़ी डेंजर साबित होती है। तो ये एक अच्छी वीडियो थी, ब्रीडिंग वीडियो थी। आप देख सकते हैं ये बकरी अल्लाह के फजल करम से इस बकरे से ब्रीड हो गई और इंशाअल्लाह हम लोग इसे आगे सेल के लिए भी निकाल देंगे, जैसा रहेगा जैसा टाइम आएगा। तो अगर कोई भाई इंटरेस्टेड रहेगा तो वो मुझे कांटेक्ट इस बकरी के लिए कर सकता है। और ये बकरा भी फोर सेल है, तो अगर कोई भाई को इंटरेस्ट रहेगा तो वो मुझे कॉल कर सकता है। बहरहाल वीडियो आपको कैसी लगी वो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में डालें, ज़रूर बताएं कि आप क्या सोचते हैं हमारे बारे में, हमारे चैनल के बारे में। और हमारे चैनल का नाम Asif STD है, तो जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।